नमस्कार, आप देख रहे हैं Jagat News 24 और मैं हूं आपके साथ तनु शर्मा। आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर।
झांसी के गुरसराय थाना क्षेत्र के अंतर्गत मोहल्ला धनाई में रहने वाले राजेंद्र गुप्ता का पुत्र रामकुमार गुप्ता उर्फ सोनू गुरुवार की शाम से लापता हो गया था। आज उसका शव तालाब में तैरता हुआ मिला है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच में जुट गई है। मिली जानकारी के अनुसार रामकुमार गुरुवार शाम घर से कहीं जाने के लिए निकला था, परंतु वह रात में घर वापस नहीं लौटा तो परिजन चिंतित हुए। उसके बाद परिवार के सदस्यों ने उसकी काफी खोजबीन की, लेकिन कहीं कुछ पता नहीं चला। आज सुबह परिजन को किसी ने बताया कि रामकुमार का शव तालाब में तैरता हुआ मिला है। जानकारी होते ही परिजन तालाब पर पहुंच गए और शिनाख्त की तो वह शव रामकुमार का ही निकल कर आया है। सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को तालाब से बाहर निकलवाने के बाद पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। विधिक कार्रवाई की जा रही है। देखिए अनिल कुमार शर्मा की रिपोर्ट।